तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों यहाँ पर 10वीं पास कैंडिडेट के लिए, वो मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों के लिए यहाँ पर कृषि विभाग में नई भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है, जिसका ऑनलाइन आवेदन पूरी तरीके से स्टार्ट हो चुका है। और सबसे खास बात जानते हैं इस vacancy की क्या है। सबसे खास बात यह है कि इसमें आपका किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, 10वीं के परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन होगा। जिस प्रकार से gds की भर्ती में होता है ना, सेम यहाँ पर उसी प्रकार से यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है। लैब अटेंडेंट के पद पर यह भर्ती निकाली गई है। देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपको सारा ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं कि कौन-कौन से वे लोग हैं जो कि इस vacancy में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, Apply लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उसके अलावा वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको यहां पर प्रोवाइड करने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना, तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। देखिए मैं बात कर रहा हूं कृषि विभाग में जो सीधी भर्ती निकाली गई है बिना परीक्षा सीधी भर्ती, जिसमें क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूंगा तो सभी 10वीं पास मेल हो या फिर फीमेल हो यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। पद की अगर मैं बात करूंगा तो प्रयोगशाला परिचर, जिसे अंग्रेजी में लैब अटेंडेंट के नाम से जानते हैं दोस्तों, इस पद पर यह भर्ती निकाली गई है। और आप सभी लोगों को मालूम ही होगा कि प्रयोगशाला परिचर में रह करके क्या काम करना पड़ता है, मृदा परीक्षण का काम करना पड़ता है। जो लैब टेक्नीशियन है उसके सहायक में आपको जो है यहाँ पर काम करना पड़ेगा। Apply डेट की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर देखिए 17 जुलाई 2024 जो है ये लास्ट डेट है। आज तारीख है 14 जुलाई, ठीक है ना। तो अभी भी आपके पास टोटल 3 दिन का समय बचा है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। थोड़ा सा अपडेट जो है लेट में दे रहा हूं, इसके लिए माफी चाहूंगा दोस्तों, लेकिन अभी भी आपके पास यहाँ पर टोटल 3 से 4 दिन का समय बचा है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस vacancy में जरूर से जरूर अप्लाई कीजिएगा। फीस की अगर मैं बात करूंगा तो किसी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं लग रहा है। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, यहां पर बिल्कुल निःशुल्क, यानी कि 0 रुपए में आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। सर ये बताइए एज क्राइटेरिया यहां पर कितना रखा गया है? तो दोस्तों यहां पर बताया गया है नोटिफिकेशन में कि मिनिमम एज आपका 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज 40 साल तक के कैंडिडेट यहां पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देख लीजिएगा, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ 21 साल से लेकर के 40 साल तक के बीच में है तो आप यहां पर इस vacancy में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि 10वीं पास तो आप सभी लोग होंगे ही, और जिसके जितने ज़्यादा परसेंटेज यहां पर होंगे ना, उसको यहां पर इतना ही बेनिफिट जो है देखने को मिलेगा। अब आगे बात कर लेते हैं। सर ये बताइए, इसमें आपने बताया है एग्जाम नहीं होगा तो किस प्रकार से इसमें सिलेक्शन प्रोसेस होगा, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इसमें दोस्तों किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, बिना परीक्षा सीधी भर्ती होगी। और देखिए ये जो सैलरी इसमें आपको दिया जाएगा ना, सैलरी थोड़ा सा कम रखा गया है, लेकिन शुरुआत में जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे आपके यहाँ पर सैलरी भी इंक्रीज कर दी जाएगी। देखिए अगर शुरुआत में आपकी सैलरी की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी आपको दिया जाएगा, लेकिन एक साल काम करने के बाद यही सैलरी आपकी जस्ट डबल हो जाएगी, यानी कि बीस हज़ार रुपये प्रति माह आपको सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। सबसे बड़ी बात यह आ जाती है कि सर ये सारी चीज़ें तो ठीक है, लेकिन जॉब लोकेशन जो है वो कहाँ पर रहेगा, मतलब किस जगह पर रहकर मुझे ड्यूटी जो है करना पड़ेगा। तो दोस्तों जॉब लोकेशन की अगर मैं बात करूँगा तो उत्तर प्रदेश की तरफ से ये भर्ती निकाली गई है, तो उत्तर प्रदेश में रह करके ही आपका जो है ड्यूटी रहेगा। यूपी में रह करके आपको जॉब जो है यहाँ पर करना पड़ेगा। अब यूपी में बहुत सारे ज़िले हैं, तो किसी भी ज़िले में आपको जो है यहाँ पर ड्यूटी दी जा सकती है। गोंडा हो गया, बहराइच हो गया, गोरखपुर हो गया, है ना, आगरा हो गया, तो कहीं भी आपको यूपी के अंतर्गत में यहाँ पर जॉब जो है दी जा सकती है। उसके अलावा रिक्त की प्रकृति की अगर मैं बात करूँगा तो देखिए स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से ये vacancy निकाली गई है पूरी तरीके से। जो रिक्ति की प्रकृति है ना ये थर्ड है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में रह करके आप काम करोगे, लेकिन जो आपका पेमेंट आएगा ना, जो आपकी सैलरी आएगा वो ठेकेदार के अंडर पे आएगा, ठीक है ना। यानी कि ठेकेदार जो है आपके अकाउंट में सैलरी यहाँ पर भेजेगा, ठीक है ना। डायरेक्ट स्टेट लेवल पे सैलरी आपको यहाँ पर नहीं दी जाएगी, इस चीज़ को समझिएगा पूरी तरीके से। कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की भर्ती है, यानी कि संविदा भर्ती है, परमानेंट भर्ती नहीं है। लेकिन इससे आप लोग ये मत समझिएगा कि परमानेंट भर्ती नहीं है तो मुझे निकाल दिया जाएगा। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है यार, आराम से संविदा भर्ती है, लेकिन हर तीन साल के बाद इसे जो है एक्सटेंड किया जाता है। तो आप लोग इस वहम में मत रहिएगा कि मुझे जो है कभी निकाल दिया जाएगा। देखिए अब सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो कैसे इसमें चयन प्रक्रिया होगा, इस चीज को समझिएगा। किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा। दसवीं के परसेंटेज के आधार पे यहाँ पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी। अगर मिनिमम आपका 60% से ऊपर है ना, दसवीं में अगर आपके 60% से ऊपर है, आप रिजर्वेशन कोटे के अंतर्गत आते हो, यानी कि एस सी एस टी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, तो आप इसमें जरूर से जरूर फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। उसके अलावा जनरल और ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए मैं कहना चाहूँगा, अगर आपके सेवेंटी परसेंट प्लस मार्क्स हैं हाई स्कूल में तो आप जरूर से जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। देखिए जब आपका मेरिट सूची तैयार कर दिया जाएगा, लिस्टें आ जाएंगी, उसके बाद क्या होगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा। कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज लगेंगे वो अभी मैं आपको आगे यहां पर बता दे रहा हूं। जैसे देखिए आवश्यक दस्तावेज की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर आपका दसवीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। उसके अलावा आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और ओरिजिनल आधार कार्ड और दसवीं के मार्कशीट में आपका नाम, पता, डेट ऑफ बर्थ है ना, फादर नेम वगैरह, स्पेलिंग सब कुछ सही होना चाहिए, किसी प्रकार का मिसमैच नहीं होना चाहिए, नहीं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको रिजेक्ट किया जा सकता है, ठीक है ना। तो इस चीज को आप लोग देख लीजिए लीजिएगा। उसके अलावा तीसरे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो कास्ट सर्टिफिकेट यहां पर लगेगा। देखिए रिजर्वेशन कोटे के अंतर्गत अगर आप आते हो ना तो आपको अगर बेनिफिट लेना है तो कास्ट सर्टिफिकेट जरूर लगाइएगा, ठीक है ना।
स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर चल जाएगा। अगर सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। जनरल कैंडिडेट का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता है, बाकी सभी कैटेगरी वालों का यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट लगता है, ठीक है। चौथे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो आपके पास एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसमें इनकमिंग और आउटगोइंग की सुविधा जो है पूरी तरीके से चल रही हो, यानी कि आपके मोबाइल में रिचार्ज होना चाहिए। उसके अलावा ईमेल आईडी और पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा। बस इतने सारे आवश्यक दस्तावेज लगेंगे आपको डीवी के टाइम पर। उसके अलावा कोई भी दस्तावेज यहाँ पर नहीं देखा जाएगा आपसे, ठीक है ना। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि सर ये बताइए इसमें हम अप्लाई कैसे करेंगे और वेबसाइट का लिंक जो है मुझे कहाँ से मिलेगा। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो vacancy निकाली गई है ना, ये उत्तर प्रदेश सरकार के ऑफिशियल वेबसाइट सेवा योजन पोर्टल पर यह vacancy निकाली गई है, जिसमें होता क्या है कि उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत जितने भी विभाग आते हैं, आउटसोर्सिंग भर्ती हो गई, सरकारी भर्ती हो गई, प्राइवेट भर्ती हो गई, कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की भर्ती हो गई, सभी विभाग की भर्तियां दोस्तों Seva Yojan portal dot U P dot N I C dot in पर जो है निकाली जाती हैं। और हर दिन मतलब दो से तीन दिन में नई नई विभाग में भर्तियां आती है। जैसे सफाई कर्मचारी में, चपरासी में भर्ती आती है, समाज कल्याण विभाग में भर्ती आती है, स्वास्थ्य विभाग में भर्ती आई है। उसी तरह से यहाँ पर प्रयोगशाला परिचार परिचर के पद पर भी यहाँ पर भर्ती जो है निकाली गई है। और मैं आपको बता रहा हूँ अस्सी परसेंट से ज़्यादा कैंडिडेट ऐसे हैं ना जिनका कि सेवा योजन पोर्टल पर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं है। मैं हकीकत बता रहा हूँ, ये सभी लोग सेवा योजन पोर्टल को हल्के में लेते हैं। उनके लिए मैं कह देना चाहता हूँ कि यार देखिए, अगर आप बेरोजगार हो, ठीक है ना, आपके आप नौकरी नहीं कर रहे हो, तो आपको Seva Yojan portal dot N I C dot in पर रजिस्ट्रेशन जरूर करना चाहिए, ठीक है ना। सभी राज्य का होता है सेवा योजन पोर्टल, ये मत सोच लीजिएगा कि केवल यूपी का ही अलग से होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप किसी भी स्टेट से जो है इस वीडियो को देख रहे हो, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, है ना, कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हो, सभी राज्य का अलग अलग सेवा योजन पोर्टल होता है। तो आप अपने स्टेट के सेवा योजन पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करके जो है आवेदन कर सकते हो। बहुत सारी आउटसोर्सिंग भर्तियां यहाँ पर निकाली जाती है। तो ये जो vacancy निकाली गई है ये सेवा योजन पोर्टल के द्वारा ये vacancy निकाली गई है, जिसका लास्ट डेट जो है सत्रह जुलाई दो हज़ार चौबीस रखा गया है। कृषि विभाग में प्रयोगशाला परिचर के पद पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसका अप्लाई लिंक जो है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा, वहां से जाकर के ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हो। लेकिन एक शर्त यहां पर रखी गई है कि आपका सेवा योजन पोर्टल पर जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तब तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाओगे। मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, जब तक आपका सेवा योजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तब तक जो इसमें आप ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले आप साइबर कैफे जा करके Seva Yojan portal dot U P dot N I C पर डॉट इन पर क्या करेंगे, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद आप सभी लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा वेबसाइट का लिंक भी मैं जो है टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा या फिर अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए इस विभाग की vacancy के रिगार्डिंग में आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो, तो आप लोग निश्चिंत रूप से जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई देने का भी पूरा पूरा कोशिश करूंगा। उसके अलावा दोस्तों देखिए, gds की नई भर्ती की अगर मैं बात करूंगा तो 15 तारीख से यानी कि कल की डेट से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होने वाला है, जिसमें सभी 10वीं पास मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग पूरी तरीके से तैयार रहिएगा, कहां से अप्लाई करना है, किस डिवीजन सर्कल को चूज करना है, पोस्ट प्रेफरेंस किस प्रकार से देना है, सारी जानकारी मैं आपको देता रहूंगा, ठीक है ना। तो वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।